गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स पिछले वीडियो में हमने भाषा एवं व्याकरण के विषय में पढ़ा। आज हम पढ़ेंगे चैप्टर टू, वर्ण विचार। वर्ण और वर्णमाला। वर्ण किसे कहते हैं? वह छोटी से छोटी ध्वनि जिसके और टुकड़े नहीं किए जा सके, वर्ण कहलाती है। किसी भी भाषा को सीखना शुरू करने में सबसे पहले हम उसके वर्ण को सीखते हैं। वर्ण से हम फिर शब्दों को लिखना सीखते हैं और शब्दों से फिर हम उस भाषा के वाक्य को बनाते हैं। यानी किसी भी भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण होती है। इसके हम और टुकड़े नहीं कर सकते हैं। वर्णों के मेल से शब्द बनते हैं। वर्णमाला। वर्णमाला शब्द वर्ण प्लस माला शब्दों के मेल से बना है, जिसका अर्थ है वर्णों का समूह। किसी भाषा में जितने वर्णों का प्रयोग होता है, उन सबसे मिलकर उस भाषा की वर्णमाला बनती है। वर्णों के क्रमबद्ध एवं व्यवस्थित समूह को हम वर्णमाला कहते हैं। ये देख सकते हैं आप, ये हिंदी की वर्णमाला है, जिसमें स्वर है अ से लेकर औ तक और व्यंजन है क से लेकर ह तक, तथा अयोगवाह है अंग और अ। अन्य वर्ण है अड़ और ढ। संयुक्त व्यंजन है श, त्र, ज्ञ, श्र और आगत ध्वनियाँ है औ जो स्वर है तथा ज और फ व्यंजन है। आइए हम वर्णमाला के भेद पढ़ते हैं। उच्चारण की दृष्टि से वर्णमाला वर्णों के दो भेद होते हैं, स्वर और व्यंजन। वे ध्वनियाँ जिनके उच्चारण में हमें किसी अन्य ध्वनि की की सहायता नहीं लेनी पड़ती है तथा हवा हमारे मुख से बिना किसी रुकावट के निकलती हैं, उन्हें हम स्वर कहते हैं। यानी जिन वर्णों के उच्चारण में किसी दूसरे वर्ण की सहायता नहीं लेनी पड़ती या जिनका उच्चारण स्वतंत्र रूप से हो, उन्हें हम स्वर कहते हैं। हिंदी में ग्यारह स्वर है। अ, आ, इ, ई, उ ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। स्वर के तीन भेद होते हैं, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर। जिन स्वरों के उच्चारण में सबसे कम यानी बहुत कम समय लगे उन्हें हम ह्रस्व स्वर कहते हैं। जैसे ये चार है, अ, ई, उ, री। ह्रस्व स्वरों को मूल स्वर भी कहते हैं। इनमें री का प्रयोग केवल संस्कृत के तत्सम शब्दों में होता है, जैसे ऋषि, ऋतु, कृपा, सृष्टि आदि। हिंदी में स्वर का उच्चारण री के रूप में होता है और लिपि में री का प्रयोग प्रचलित है। दीर्घ स्वर। जिन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वरों से दुगना समय लगे, उन्हें हम दीर्घ स्वर कहते हैं। ये सात है, आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ। इनमें ह्रस्व स्वरों से दुगना समय लगता है। प्लुत स्वर। जब किसी स्वर के उच्चारण में ह्रस्व स्वर से तिगुना या इससे अधिक समय लगे, उसे हम प्लुत स्वर कहते हैं। प्लुत रूप का निर्देश करने के लिए संस्कृत में स्वर के आगे तीन का अंक लिखने की परंपरा है, जैसे ओम आदि, परंतु हिंदी में इस प्रकार का प्रचलन नहीं है। प्लुत का प्रयोग किसी दूर खड़े व्यक्ति को पुकारने में किया जाता है, जैसे ओ मोहन इधर आ। संगीत में भी प्लुत स्वर का प्रयोग होता है। जब व्यक्ति गीत गाता है और किसी स्वर को लंबे समय तक बोलता है, तब भी वह स्वर प्लुत होता है। आइए हम आगे बढ़ते हैं। अ ध्वनि। हिंदी के ग्यारह स्वरों के अतिरिक्त अंग्रेजी के doctor, hall, ball, college, office जैसे शब्दों में बोली जाने वाली आ ध्वनि, अ ध्वनि, आ और अ के ध्वनियों की मध्यवर्ती ध्वनि, यानी ये बीच में होती है, ना आ है ना ओ है, ये अ है। इसका प्रयोग अंग्रेजी शब्दों में ही मिलता है। वो अंग्रेजी शब्द जो हिंदी भाषा में मिले हुए हैं, वहाँ पे इन अ ध्वनि के प्रयोग का प्रयोग किया जाता है, जैसे डॉक्टर, बॉल, हॉल, कॉलेज आदि। इस प्रकार आज हिंदी में बारह स्वरों का प्रयोग हो रहा है। आ तथा औ के उच्चारण में अंतर से शब्दों के अर्थ बदल जाते हैं। इसलिए जब भी शब्दों का उच्चारण करें, वर्णों का उच्चारण करें, ध्यान से करें, क्योंकि उच्चारण में गलतियों से शब्दों का अर्थ बदल जाता है। जैसे आप एक उदाहरण में देखेंगे, आ आ लगने से बना है बाल और वही अ लगने से बना है बॉल। तो बाल और बॉल दोनों में अंतर आप देख सकते हैं। अगले उदाहरण में देखिए, क्या हाल है, यानी यहाँ पे किसी का हालचाल पूछा गया। यह हॉल बड़ा है, यहाँ एक बड़े से कम, कमरे को हॉल कहा गया, यानी आ और अ लगने से शब्द के अर्थ में परिवर्तन आया।
आइए हम आगे पढ़ते हैं स्वरों की मात्राएँ। लेखन में स्वर दो रूप में प्रयुक्त होते हैं। पहला अपने मूल रूप में, जैसे अमर, आई, आओ आदि शब्दों में अ, आ, ई और ओ स्वर अपने मूल रूप में है। ये जैसे है, लिखे जाते हैं वैसे ही इनका यहाँ पर मूल रूप में प्रयोग किया गया है और ये मात्रा के रूप में भी प्रयोग किए जाते हैं। यानी इन स्वरों को जब हम व्यंजनों के साथ लिखते हैं तो हम इन्हें मात्रा के रूप में लिखते हैं। जैसे चाची शब्द में आ और ई स्वर मात्रा के रूप में प्रयुक्त हुए हैं। च प्लस आ चा और चा प्लस बड़ी ई ची। इसी प्रकार आइए में तीनों स्वर अपने मूल रूप में है, परंतु लीजिए में ई और ई स्वर मात्रा में के रूप में प्रयुक्त हुए हैं। लिखने में व्यंजन के साथ स्वर का जो रूप मिला हुआ होता है उसे स्वर की मात्रा कहते हैं। स्वरों की मात्राएँ इस प्रकार हैं। स्वर मात्राएँ, अ की कोई मात्रा नहीं होती है। आ, ई, ई, उ, उ, री, ए, ऐ, ओ और औ, इनकी मात्राएँ होती है। अ की मात्रा नहीं होती, अ सभी व्यंजनों में होता है। अरहित वर्ण हलंत चिन्ह एक नीचे जो तिरछी रेखा लगाते हैं, जब भी कोई वर्ण, किसी भी वर्ण को हम व्यंजन के स्वर के बिना लिखते हैं या अ के बिना लिखते हैं तो उसके नीचे हम हलंत लगाते हैं। उ और उ की मात्राएँ र के मध्य में लिखी जाती है, जैसे रुपया, रूप आदि। री की मात्राएँ र, ट, ठ, ड, ढ और मूर्धन्य न के साथ नहीं लगती है। श के साथ री की मात्रा जुड़ने पर श्री बनता है। आइए हम आगे पढ़ते हैं अयोगवाह। जो वर्ण किसी स्वर के योग से सार्थक बनते हैं अयोगवाह कहलाते हैं। स्वरों और व्यंजनों के अतिरिक्त हिंदी वर्णमाला में दो वर्ण और भी है, अंग और अ। इन दोनों का उच्चारण स्वरों के बाद संभव होता है। स्वरों की तरह मात्राओं के रूप में प्रयुक्त होने के कारण ये व्यंजन की श्रेणी में नहीं आते और स्वतंत्र रूप से गति न होने के कारण ये स्वर भी नहीं कहे जाते। इसी कारण अयोगवाह को हिंदी देवनागरी वर्णमाला में स्वरों के बाद तथा व्यंजनों से पहले लिखा जाता है। अनुस्वार और अनुनासिक में अंतर। अनुस्वार व्यंजन ध्वनि है इसका उच्चारण करते समय ध्वनि केवल नाक से निकलती है। अनुनासिक का उच्चारण सभी स्वरों के साथ होता है। इसका उच्चारण अनुस्वार की अपेक्षा हल्का होता है और इसका उच्चारण करते समय हवा नाक और मुंह दोनों से निकलती है। अनुस्वार एवं अनुनासिक का प्रयोग सावधानी पूर्वक करना चाहिए, क्योंकि इनके एक दूसरे के स्थान पर प्रयोग करने से शब्द का अर्थ अलग हो सकता है। जैसे अनुस्वार यानी बिंदु जो आप लगाते हैं, अनुनासिक यानी चंद्र बिंदु। आप उदाहरण देखेंगे, हंस, यहाँ अनुस्वार का प्रयोग किया गया, हंस एक पक्षी है। हंस, यहाँ ये अनुनासिक का प्रयोग किया गया, हंसना एक क्रिया है, एक कार्य है। तो अनुस्वार और अनुनासिक के प्रयोग से शब्द का अर्थ भिन्न हो जाता है। विसर्ग, विसर्ग का उच्चारण ह के समान होता है। विसर्ग केवल संस्कृत के मूल शब्दों में आते हैं, जैसे अतः, प्रातः आदि। तो अभी हमने स्वर के विषय में पढ़ा, वर्ण पढ़ा, वर्ण वर्णमाला पढ़ा, वर्णों के प्रकार पढ़े तथा स्वर के तीन भेद पढ़े। अगले वीडियो में हम व्यंजन के विषय में पढ़ेंगे। आप स्वर तक ध्यान से पढ़ेंगे और याद करेंगे। धन्यवाद।